प्रदेश में एक संथ के बलिदान ने इन दिनों खनन माफिया की श्यामत ला रखी है ब्रज चौरासी की घटना के बाद मुखे मंत्री के निर्देश पर अभ्यान शुरू हुआ और 125 दिनों में जो कारिवाई खनन माफिया के खिलाफ हुई वैसी कारिवाई अभी तक कभी देखने को नहीं मिली देखिये ये खास रिपार्ट ब्रज चौरासी में संथ विजयदास का बलिदान खाली नहीं गया मुखे मंत्री अशुग हैलोत ने खनन माफिया को उखाड फेगने के निर्देश दिये थे इसके बाद 21 जुलाई को शुरू हुए अभियान में रिकौर्ट कारवाई देखने को मिली है ब्रज चौरासी में बरसों से अवैत खनन कर आस्था की जडों को खोकला करने वाली माफिया अब सरकार की ताकत के आगे बेबस नजर आ रहे है खनन माफिया 125 जिन से चल रही कारवाई से भैभीत होकर भाग खड़े हुए है अवैत खनन अभियान के 125 जिनों के आगणों की बात करे तो अवैत खनन के खिलाव कुल 362 मामले बनाए गए इसमें से खान और पुलस विभाग ने 250, पुलस ने 45 और वन विभाग ने 66 मामले बनाए अवैत निर्गबन के खिलाव कुल 2626 मामले बनाए गए इसमें से खान और पुलस विभाग ने 2087, पुलस ने 504 और वन विभाग ने 35 मामले बनाए अवैद भंडारन के खिलाफ कुल 103 मामले बनाए गए इसमें से खान और पुलिस विभाग ने 86 और पुलिस ने 17 मामले बनाए तो वही कुल प्रगरन 3000 एकराण में बनाए गए इसमें से खान और पुलिस विभाग ने 2423 पुलिस ने 566 और वन विभाग ने 102 मामले बनाए कुल 958 FIR दर्स की गई, इसमें से खान और पुलिस विभाग ने 369, पुलिस ने 521 और वन विभाग ने 78 FIR दर्स कराए कुल 573 गिरफतारी में से खान और पुलिस विभाग ने 140, पुलिस ने 396 और वन विभाग ने 37 गिरफतारी कराए कुल 98 बड़ी मशीने जब्द की गई, इसमें से खान और पुलिस विभाग ने 95 और वन विभाग ने 3 बड़ी मशीन जब्द की कुल 3148 वाहन और मशीन जब्ध की गई इन में से खान और पुलिस विभाग ने 2356, पुलिस ने 690 और वन विभाग ने 102 जब्ध की कारवाई की खनीज जब्ध की कुल 84420 कारवाई हुई इसमें से खान और पुलिस विभाग ने 7907, पुलिस ने 9501 और वन विभाग ने 12 गारवाई की तो वही कुल 1874.06 लाख जुर्माना वसूला गया गया इसमें से खान और पुलिस विभाग ने अठारा सो उन्डीस दश्मलव 55 लाग, पुलिस ने 34 लाग 66 हजार और वन विभाग ने 19 लाग 84 हजार का जुन्वाना वसुदा है। तुमई अवैद खना निर्गमन और भंडारण की रोजान उस्तन 24 से भी ज़्यादा मामली बनाई जा रहे हैं। पुलिस के ड्रोन तक से की जा रही है। यासी सरपरस्ती अब खनन तो होगा, पर वैद्य होगा और नियमों से ही होगा। भरजी 84 की गटना के बाद राज्य सरकार दोरा शुरू किये गए अवेद खनन के खिलाफ अभियान की खान वन और पुलिस महकमन ने चोरदार कारवाई की है। अभियान को 125 दिन हो चुके हो और इस दोरान हो जाना साथ से ज़्यादा एफायार काटी जा रही है। इस तरह से इस बार तीनों विभागों न मिलकर अवेद खनन माफिया को उखाड़ने की जो शपत उठाई है। अगर यह जजबा कायम रहा तो निश्ची तोर पर कहा जा सकता है कि आने वाले को इस दिनों में खनन माफिया के पैर उखड़ जाए। कामरा परसान इकबाल के साथ निर्बलती वारी पॉस्ट इंडिया न्यूस जैपकुर।